Homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूँ। आज की जो हमारी अपडेट है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में PO यानी कि प्रोबेशनरी ऑफिसर के पदों पर भर्ती को लेकर है, जिसके बारे में आज हम आपको जानकारी लेकर आए हैं। और ये जो है उन युवा होम्योपैथ चिकित्सकों के लिए काफ़ी अच्छा मौका है जो कि सरकारी जॉब में एंट्री पाना चाहते हैं, तो उनके लिए मौका है कि अगर आप BHMS हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बारे में आज हम आपको पूरी जानकारी देंगे। उसके पहले अगर आप हमारे homeo reader के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो homeo reader के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिए। तो आइए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि recruitment of probationary officer advertisement number C R P D P O oblique दो हज़ार तेईस चौबीस ऑब्लिक उन्नीस। इसमें जनरली जो है कि अगर हम बात करें कुल पदों की संख्या की बात अगर हम करते हैं तो 2000 पद है। पूरे इंडिया भर में इसकी वैकेंसी है। कंप्लीट अगर हम पदों की बात करें PO ऑफिसर की, प्रोबेशनरी ऑफिसर यानी PO के पदों की जो संख्या है वो टोटल जो पद है वो 2000 पद पर ये भर्ती होनी है। तो नंबर आप अगर हम पदों की बात करें तो 2000 पद पे ये भर्ती होनी है। पहला कंडीशन ये है। अगर आप इसमें वैकेंसी की करेंट स्थिति, स्थिति को देखना चाहते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि जनरली जो है जो टोटल वैकेंसी है, अगर हम टोटल वैकेंसी की बात करें तो देखिए इसमें 2000 वैकेंसी है, जिनमें एससी के लिए 300, एसटी के लिए 150, ओबीसी के लिए 540, ईडब्ल्यूएस की 200, जनरल की 810, यानी टोटल 2000 पदों पर ये भर्ती हो रही है, जो अब तक की अगर देखा जाए तो बहुत बड़ी भर्ती है। अब इसके लिए हम आपको बताते हैं इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या है। तो इसका अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो कैंडिडेट, उन कैंडिडेट ये फॉर्म भर सकते हैं जिनका जो क्वालिफिकेशन होता है वो इक्विवेलेंट हो जो है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन के बराबर। इसमें साफ-साफ देखिए लिखा हुआ है लाइन पर कि कैंडि-, कैंडिडेट जो है possessing qualification such as a medical, engineering, chartered accountant, cost accountant would also be eligible, यानी वो सब भी इसके लिए एलिजिबल हैं। अब जनरली हम बात करते हैं इसमें अप्लाई करने की तिथि के बारे में। तो आपको हम बता दें कि बहुत ही कम समय बचा है। मैं आपको ये अपडेट थोड़ा लेट में दे रहा हूँ।
आ, मुझे भी ये जानकारी लेट में ही आई थी। तो इसमें मैं आपको बता दूं कि इसका फॉर्म ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुका है, जो कि सात नौ दो हज़ार तेईस से शुरू हो चुका है और सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस यानी सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस तक ही फॉर्म भरे जाने हैं। मात्र आपके पास अगर देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ दो दिन है। पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ीस भी आपको सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस यानी सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस तक ही जमा करना है। अब इसमें अगर हम बात करें एग्जामिनेशन के लिए तो एग्जामिनेशन का जो कॉल लेटर है वो सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर में आपको डाउनलोड करना है। पहला जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा अगर हम बात करें इसके बारे में तो नवंबर 2023 में होगा और नवंबर में ही इसके रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएंगे। उसके बाद इसका जो है मेन एग्ज़ाम होगा, यानी कि एक प्री होगा और एक मेन होगा। मेन एग्ज़ाम की जो डेट है, अगर आप बात करें मेन एग्जामिनेशन के लिए कॉल लेटर तो वो दिसंबर में ही आ जाएगा जब रिजल्ट जारी होगा फर्स्ट का। और ऑनलाइन मेन एग्जामिनेशन जो है अगर हम बात करें तो वो जो है दिसंबर 2023 में लिया जाएगा या 2024 में, और उसका रिजल्ट भी चौबीस दो हज़ार जनवरी 2024 तक आ जाएगा। अब उसके बाद इसका तीसरा फेज आता है जिसमें कॉल लेटर आपको डाउनलोड कर सके साइकोमेट्रिक टेस्ट और साथ में इंटरव्यू देना है और उसके बाद जो है डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल रिजल्ट होगा जो कि फरवरी और मार्च 2024 में होगा। तो जो युवा BHMS है, जो BAMS है, जो BUMS है, उन सब के लिए बहुत ही बढ़िया मौका है, इसको भरिए और बहुत ही जल्द बहुत ही शॉर्ट समय में सब पेपर भी हो जाएगा। और साथ में एग्जामिनेशन के अगर हम बात करें प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग भी दी जाएगी S T, S C, O B C and religious minority community के जो कैंडिडेट हैं फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर 2023 में, यानी एग्जामिनेशन के पहले उनको ट्रेनिंग भी दी जाएगी। अब इसके लिए अगर आप जो है पूरी अगर इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो देखिए अप्लाई करने के लिए आप इस समय स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आपको जो है अप्लाई करने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पर जाना होगा। देखिए ये है website S bank dot S B I slash career slash current opening, ये इस तरह से है, आप इस पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वाला है। तो इसमें अगर हम बता दें आपको कि बहुत ही कम समय है, अगर जो भी लोग इच्छुक हो वो इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो कर सकते हैं। बाकी मैं इसका जो डॉक्यूमेंट है ये इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, जहां से आप जो है पूरी जानकारी भी ले सकते हैं। और ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। homeo reader देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।